नमस्कार मैं बताने वाली हो कि डार्क सर्कल आख के नीचे जो आते है उसके लिए आप क्या होम रेमेडिस करोगे बैसिकली डार्क सर्कल आप अगर स्ट्रेस ले रहे हो उसके वज़े से भी आते है और उसके साथी साथ उम्र बढ़ती है तो हमारी तवचा अरी रिजनरेशन की ख्रमता खोती जाती है जिसके वज़े से भी डार्क सर्कल होते है तो शरीर में अन्य भागों की तवचा करीब 2 mm मोटी होती है परन्तो आखों की नीचे की तवचा सिर्फ 0.5 mm मोटी होती है जिसके वज़े से क्विकली आपके आखों क की नीचे डाख सरकर आजाते हैं अगर आपको चश्मा है तो उसके वजह से भी आपको डाख सरकर करा जाते हैं क्यूंकि वो दूप में निकलने ही वजह से कि वो भाग ज्यादा काला हो जाता है तो उसके वज़े से आपको डाग सलकर हो जाते हैं तो उसे दूर करने के लिए कुछ छोटे-छोटे उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ तो उसमें पहला तो है मैं बताऊंगी कि अच्छी नींद ले बरपूर नींद ले बिल्कुल आपके नींद के इसमें कॉंप्रोमाइज मत कीजिए आराम अपने शरीर को बहुत ही इंपॉर्टन होता है और नींद सिर्फ शारेरी की नाले कि मानसिक भी अगर आपको मेंटली भी कुछ ठकान है जिसके वज़े से आपको डाग सलकर आते है तो दूप से पहले तो बचे आपके स्कीन को और आपके आइस के नीचे के स्कीन को दूप से बचाए रखिए जैसे मैंने कहा कि वो बहुत पतली होती है वो स्कीन बाकी स्कीन के हिसाब से तो उस उस पे भी ढान ले और सबसे अच्छा है बिमारियों में क्या होता है कि आप एक आननस ले उसका रस ले उसमें हल्दी मिलाकर वो पेस्ट आप आखों के नीचे लगा सकते हैं जिसके वज़े से आपको क्विक रिलिफ मिलेगा आपके डाक सरकर से साथी साथ पुदीना के पत्ते आप मसल कर हाथ पर ही मसल दीजिए और आख के नीचे लगा दीजिए ये बहुत अच्छा उपा है जो आपके डाक सरकर क्विकली निकाल सकता है लिम्बू के रस के बराबर मात्रा में आपको ककड़ी का रस लेना है और वो 10 से 15 मिनिट तक आपको आग के नीचे लगा कर छोड़ देना है और बाद में साधे पानी से आपको दो देना है ये भी क्विक रेमेडी है आपके आग के नीचे आए हुए डाक सरकर को निकालने और एक बताने वाली हुम है कि एक छोटे कच्चे आलू का रस आपको निकाल कर लेना है और रुई से उसमें डुबो कर आपको एक आखो के नीचे लगाना है 15 मिनिट तक आपको लगाना है और बाद में उसे छोड़ दे ये भी अच्छा उपाय है आपके डाक सर कर निकाल द देनी है और बाद में ठंडे पानी से दो देना है वो उसके वज़े से भी आपके डाक सर कर कम हो जाएंगे रात में सोने से पहले काले घेरो पर थोड़ा बदाम जो है वो क्या है बदाम का तेल वो आपको लगा के मालिश कर के छोड़ देना है ये तो बहुत ही अच्छी रेमेडीज है जिसके वज़े से आप अपने डाक सरकर निकाल सकते हैं तो ये कुछ रेमेडीज थी डाक सरकर के बारे में अगर आप वो करोगे तो ज़रूर आपको फाइदा मिलेगा और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो चानल ज़रूर सबस्वाइब करिएग दन्यवार